हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर ये सुंदर समय के लिए जहाँ पे आपके साथ संगति कर सकते हैं, आपका वचन सुन सकते हैं परमेश्वर। आज का दिन के लिए धन्यवाद करते हैं परमेश्वर। हम हमें अच्छा स्वस्थ में रखे हैं, अच्छा दिन दिए हैं परमेश्वर। ये बाइबल स्टडी क्लास में परमेश्वर हम सीखने के लिए परमेश्वर हमारा आंखों को और कानों को खोले परमेश्वर, सही तरीके से सुनने के लिए और आपका वचन को गहराई से देखने के लिए, समझने के लिए परमेश्वर हमारा मन में काम करे परमेश्वर। आपका नाम को महिमा हो, यीशु के नाम से ये प्रार्थना करते हैं, आमीन। आज हम मत्ती 19 से देखने वाले हैं, ठीक है। तो हमें मालूम है यीशु मसीह यरूशलेम जा रहे हैं और, और रास्ते में काफी बार उन्होंने रुके हैं और लोगों को प्रचार किए हैं, प्रचार कर रहे हैं अलग-अलग गांवों में, अलग-अलग शहरों में। और हमने आ, उनका उन्होंने लोगों को चंगाई कर रहे हैं, उनको प्रचार कर रहे हैं ना। ये सब मुख्य समय है, चौथे साल का मिनिस्ट्री है यीशु का। और, और हम बहुत पास में जा रहे हैं कि यीशु मसीह का क्रूस का मरण के आसपास जा रहे हैं और कुछ समय में कुछ क्लासेस में कवर करेंगे। तो जैसे यीशु मसीह जेरूशलेम के रास्ते में जा रहे हैं, जो प्रचार हो रहा है, सिखाए सिखा रहे हैं, उसके द्वारा हम आ, कुछ पंक्ति देखेंगे। तो अभी मैरिज और डिवोर्स के बारे में एक पंक्ति है, विवाह और डिवोर्स के बारे में मत्ती 19 में वचन 1 से 12, ठीक है। हम ज़्यादा वचन पढ़ेंगे नहीं क्योंकि हमारा पास समय कम है। हम आप लोग ये वचन जो हम क्लास में बोला जाएगा वो आप आ, बाद में क्लास के बाद पढ़ सकते और समझने के लिए। तो जब यीशु मसीह जा रहा है यरूशलेम के पास, वो रास्ते में जा रहे हैं, काफी लोग उनके पीछे फॉलो कर रहे हैं, भीड़, और वो कुछ लोग का चंगाई कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं। और फरीसी लोग अभी आ आके पूछ रहे हैं ना ये पंक्ति में, आ, अभी भी फरीसी लोग यीशु के साथ है, यीशु के पीछे हैं और आ, ये देख रहे हैं कि अभी यीशु क्या गलत गलती गलत बात करेगा, उसको हम सुन के किसी को बताना है ये सब ना। और वो ये पूछ रहे हैं अभी यीशु मसीह को टेस्ट करने के लिए ये पूछ रहे हैं कि अगर कोई मनुष्य अपना जो पत्नी है उसको अगर डाइवोर्स किया, डाइवोर्स कर सकता है क्या, वो नियम के अनुसार सही है क्या करके सवाल पूछ रहे हैं ना। सो उनका मुद्दा विवाह और डाइवोर्स के बारे में सीखने के लिए नहीं है, मगर यीशु मसीह को टेस्ट कर रहे हैं, यीशु मसीह का एक ट्रैप ट्रैप करने के लिए पूछ रहे हैं। तो आ, मूसा के द्वारा जो नियम दिया है, व्यवस्था विवरण चौबीस चौबीस एक से चार में ये लिखा है, जब कोई डाइवोर्स तब आता है तब जब कोई पति और पत्नी का आ, कोई अनफेथफुलनेस था ना, किसी और के साथ संबंध था, तो जब अडल्ट्री होते हैं, आ, आ, कोई बाहर मैरिज के बाहर सेक्सुअल रिलेशनशिप्स होगा, अनफेथफुलनेस होगा, तभी उसी कारण के वजह से डिवोर्स हो सकता है, ठीक है। और और मगर आ, क्या है, वो यहूदी लोग के बीच में दो अलग तरीके का टीचिंग था, दो अलग तरीके का सोच था। आ, उस समय दो राबाई राबाई लोग थे, एक शमाई है और एक हिलेल है। ये दो रबाई लोग, एक शमाई जो रबाई है वो कंजर्वेटिव, मतलब सही तरीके से वो जैसे नियम बता रहा है वैसे वो सिखा रहे हैं, और हिलेल हिलेल आ, आ, का जो शिकायत है थोड़ा आ, और खुला हुआ है, जैसे मॉडर्न बोल सकते हैं, मॉडर्न का मतलब थोड़ा अलग अलग शिकायत भी होता है ना। जो शमाई बोल रहे हैं वही बोल बता रहे हैं, सिखा रहे हैं लोगों को, यहूदी लोगों को कि अनफेथफुलनेस और विवाह विवाह से बाहर जो कोई संबंध होगा गलत तरीके से तब तलाक हो सकता है। मगर हिलेल क्या सिखा रहा है, अगर तुम्हें पसंद नहीं हुआ, उनका खाना ठीक नहीं वो कर रही है, अगर आपको बीच में बच्चे नहीं हुआ कुछ साल से, कोई भी कारण, मतलब अनफेथफुलनेस के अलावा भी कोई और कारण के वजह से भी तलाक दे सकते हैं करके शिकायत चल रहा था। इस वजह से उन्होंने ये सवाल उठाए थे ताकि यीशु मसीह जब एक पर्टिकुलर जो चुनाव है उसका उसको चुनेंगे, तब वो बोल सकता है कि ऐसा ऐसा बात कर रहे हैं और दूस इन इनका साइड है ये ये रबाई शमाई का साइड है, नहीं तो रबाई हिले का हिलेल का साइड है करके बोल के थोड़ा जो दूसरे तरफ है उनके बीच में उनके साथ झगड़ा शुरू कर सकता है, ऐसा उनका सोच था। और अभी यीशु मसीह क्या किया, उनको जब पहले आदमी और औरत बने थे परमेश्वर, उस समय का बात लेके आया और उत्पत्ति दो चौबीस में परमेश्वर का जो पर्पस है मैरिज का, विवाह का, उसके बारे में बोला है कि इसमें साफ ये लिखा है, परमेश्वर मनुष्य और मनीषी बनाए और उनके बीच में विवाह किए ना। और परमेश्वर नहीं चाह रहा था किसी को डिवोर्स हो ना, तलाक हो, आ, वो परमेश्वर का प्लान नहीं था। मगर मूसा का नियम में कैसे आया कि क्योंकि लोगों का मन में आ, पाप की वजह से थोड़ा आ, क्या बोल सकते हैं, एक जैसे हमारा मन पाप की वजह से थोड़ा पत्थर जैसे हो गया, उस वजह से वो नियम में अलाउ किया हुआ था, मगर परमेश्वर का वो ओरिजिनल प्लान नहीं था तलाक का ना। और ये भी यीशु बोल रहे हैं कि जो भी अपना पत्नी को तलाक देगा और किसी और औरत से शादी करेगा वो पाप कर रहा है, वो आ, वो भी गलत संबंध कर रहा है ना, ये परमेश्वर बता रहा है। आ, दो चीज हम देखना, एक तो परमेश्वर का ओरिजिनल प्लान नहीं है तलाक देना, और उस समय भी यहूदी लोग के बीच में गलत शिकायत चल रहा था, छोटे छोटे विषय के ऊपर भी तलाक दे रहे थे, वैसा टीचिंग चल रहा था। दूसरा, परमेश्वर हमेशा विवाह को मनुष्य आदमी और औरत के बीच में उनका ओरिजिनल प्लान है ना। आजकल ऐसा लोग नया नया चीज लेके आ रहे हैं कि आदमी आदमी, औरत औरत, ऐसा भी लोग सोच रहे हैं आ, गलत तरीके से, जिस जिसके बारे में रोमियो एक एक में भी बताया हुआ है कि विवाह हमेशा एक आदमी और औरत वैसे परमेश्वर बनाया है और वैसे पर, वही परमेश्वर का मकसद है। जो आजकल ये संसार में चल रहा है कि आदमी आदमी और औरत औरत, वो परमेश्वर का प्लान नहीं है, वो शैतान का सोच है, शैतान का प्लान है। उसमें कभी हम ऐसा हाँ, सोचना आ, मतलब ये हम क्लियरली पता होना है कि विवाह हमेशा आदमी और औरत के बीच में है वही परमेश्वर का ओरिजिनल प्लान है। तलाक परमेश्वर का प्लान में नहीं है। आ, और सिर्फ मूसा का नियम में आ, आ, सिर्फ अनफेथफुलनेस और अडल्ट्री अगर ग, कुछ गलत संबंध हुआ आ, उस वजह से तलाक दे सकते करके नियम में है ना। तो हम ये देख रहे हैं कि फरीसी लोग क्या सोच के यीशु का ट्रैप करने के लिए टेस्ट करने के लिए ये पूछ रहे थे और यीशु मसीह ने वचन से ही उत्पत्ति से उन्होंने जवाब दिया। अगला एक बहुत बड़ा और अच्छा मुख्य पंक्ति है कि लाजरस के बारे में। लाजरस जैसे मरने के बाद वापस यीशु मसीह ने उनको जी उठाया। ये यूहन्ना ग्यारह लगभग पूरा चैप्टर है। सो ये हम देखेंगे लाजरस कौन है। आ, मरियम और मार्था है मेरी और मार्था उनका भाई है लाजरस। और लाजरस बहुत आ, आ, क्या उसका सेहत खराब हो गया बहुत। और मेरी मरियम और मार्था क्या किए यीशु मसीह को आ, उन्होंने खबर भेजे कि ऐसा लाजरस का काफी बीमार हो गया वो कुछ भी हो सकता है आप जल्दी आओ ना। और मतलब ऐसा भेजे हैं जो आप आप प्रेम करते वो उसके बीमार है। और उस समय यीशु मसीह जुड़े जुडिया में नहीं था उन्होंने एक और जगह पेरिया करके उधर उधर थे उधर से आने के लिए वक्त लगता है। मगर एक बात यह है यीशु मसीह ये खबर सुनने के बाद भी उन्होंने अचानक मतलब तुरंत नहीं उधर आए उन्होंने दो दिन रुके थे वही जगह पे कुछ कारण के लिए ना। कभी कभी हम भी प्रार्थना करते हैं और हम सोचते हैं अभी ये होना है जल्द है जल्दी है मगर कभी कभी परमेश्वर वेट करते हैं ना थोड़ा रुकते हैं। हम ऐसा सोच लगता है अरे अगर परमेश्वर अभी काम नहीं किए कब करेंगे ना। ऐसा ही अभी मरियम और मार्था खबर भेजे यीशु मसीह को वो सोच रहे हैं कि अरे लाजरस बीमार है और लाजरस को यीशु मसीह चंगा कर सकता है और यीशु मसीह के हम बुलाएंगे यीशु मसीह आएंगे उसको चंगाई करेंगे और लाजरस ठीक होएगा यही उनका सोच है। मगर यीशु मसीह क्या डिसाइड किया उन्होंने दो दिन आए ही नहीं। वो वो खबर मिलने के बावजूद वो दो दिन उधर ही रुके थे क्योंकि उनका मकसद और बड़ा था। उनका मकसद मतलब परमेश्वर के बारे में मतलब मसीह के बारे में उनको और गहराई दिखाना था, वो मकसद था ना। उन्होंने ये बोले कि आ, ये जो बीमारी है ये अपना चेले लोग का यीशु मसीह बोल रहे हैं खबर मिलने के बाद, वचन चार में, यूहन्ना ग्यारह चार, ये बीमारी मौत में नहीं नहीं जाएगा, मगर ये बीमारी इसीलिए है परमेश्वर को महिमा मिलने के लिए ना। तो परमेश्वर का महिमा ये मकसद है। यीशु मसीह उधर दो दिन रुका था। अभी सोचो, मरियम और मार्था को मालूम है, सब लोग इधर ध्यान दे दो, ठीक है, क्लास में। और मरियम और मार्था को मालूम है, खबर हमने भेजे हैं लाजरस के बारे में, पता है यीशु मसीह को। यीशु यीशु मसीह यीशु मसीह ये खबर सुनने के बाद भी वो दो दिन उधर ही रुक रहे हैं। अभी मरियम और मार्था को मालूम है खबर यीशु मसीह को पहुँचा है और क्यों यीशु मसीह उधर ही रुक रहे हैं। उनको थोड़ा आ, क्या हो रहा है, हर्ट हो रहा है ना। यीशु मसीह को मालूम है ये बीमार है और अगर वो तुरंत आएँगे वो ठीक हो सकता है, मगर यीशु मसीह उधर ही रुक रहे हैं। ये सब सोच के मरियम और मार्था को क्या होगा, थोड़ा अफेंड हुआ होगा, हर्ट हुआ होगा, क्यों यीशु मसीह आया नहीं फिर, और लाजरस मर गए ना। वो सोच रहे हैं, अभी उनका मन में ऐसा सोच होगा, अरे यीशु मसीह क्यों नहीं आया, दो दिन हम खबर मिलने के बाद भी दो दिन उधर ही रुका था, क्या कर रहे थे, हमारे ऊपर प्रेम नहीं है क्या, हमारे लिए क्यों नहीं आए, लाजरस भी मर गया, अगर वो आए होंगे वो लाजरस को चंगाई मिला होगा, लाजरस ठीक, मेरा भाई ठीक हुआ होगा, ऐसा उनका मन में सोच सोच चल रहा होगा ना। ये अभी क्या है, यीशु मसीह दो दिन के बाद अपने चेले लोग को बोल रहे हैं कि हम अभी जाएँगे, और उनको बोल रहे हैं कि ये ये अच्छी बात है, मैं खुश हूँ और ये अच्छी बात है, तुम लोग भी मेरे साथ हैं और तुम लोग के लिए ये ये और परमेश्वर का महिमा के लिए ये चीज होने वाला है ना। और यीशु मसीह और उनके चेले लोग जा रहे हैं कहाँ पे, बेथानी में। बेथानी कुछ लगभग दो तीन माइल है इधर से, जेरूसलेम से ना, जेरूसलेम से कुछ आ, आ, दूरी ही है, काफी दूर नहीं है। आ, और जैसे ऐसे बोल सकते मतलब मुंबई मुंबई सेंट्रल से चर्च गेट उतना दूर है बोल सकते लगभग। और मगर ये लोग कैसे जाएँगे, वो चल के पैदल में जाएँगे, नहीं तो कोई गधे के ऊपर कोई छोटा जानवर के ऊपर जा सकते हैं, तो उनको लेट होगा ना। आ, तो वो जा रहे हैं। अब अभी आप सोचिए, सुनिए। सो मरियम और मार्था घर पे हैं और यीशु उनके बेतनी के पास आ रहे हैं। बेतनी का गाँव पहुँचने से पहले उनका कब्र मिल रहा है घर पे, मरियम और मार्था को यीशु आ रहे हैं रास्ते में। उस समय मरियम नहीं आ रही है बाहर, मरियम घर पे ही है। लाजरस मर चुका है, लाजरस मर के चार दिन हो गया, क्योंकि यीशु मसीह उधर कब्र सुनने के बाद दो दिन रुके, उधर से इधर आने के लिए भी एक दो दिन लगे होंगे, तो क्योंकि वो पैदल में आएँगे, और तो लगभग चार दिन हो गया। तो मरियम का शायद मन में ऐसा है, अभी यीशु मसीह आके क्या करने वाले, जब आना था उस समय नहीं आए, तो उनका वो, उसकी शायद अफेंड हो गया, हर्ट हो गया, वो घर पे ही है, सुनने के बाद भी बाहर नहीं जा रहे। मार्था जा रही है बाहर, मार्था बाहर जाके और यीशु मसीह से मिल रही है और उससे बता रही है कि ऐसा लाजरस मर गया, और, और यही बोल रही है मार्था, यही बोल रही है, अगर आप होते इधर शायद लाजरस मरा नहीं होता, आप ठीक किए होंगे। और यीशु मसीह ये बोल रहा है, ये बहुत मुख्य वचन है ना, यूहन्ना ग्यारह पच्चीस ना, जॉन इलेवन ट्वेंटी फाइव बहुत मुख्य वचन है। यीशु मसीह ये बोल रहा है कि इंग्लिश में ऐसा है, I am the resurrection and the life, he who believes in me will live even if he dies. मैं ये पुनरुत्थान हूँ और जीवन हूँ, जो मुझ पर विश्वास करता है वो मरने के बाद भी जीवित रहेगा ना। और मार्था को बोल रहे वो, वो मर, और यीशु मसीह ये शब्द यूज करता है ना, वो जब हम मरण बोलते हैं, यीशु मसीह बोल रहे हैं वो सो रहा है ना, तो death is told us that he is sleeping ना, और uh, यीशु बोल रहा है वो वापस उठेगा, जी उठेगा। और मार्था ये समझ रही है, हाँ अंत में सब विश्वासी लोग वापस जी उठेंगे, हमेशा के लिए स्वर्ग में रहेंगे, हाँ उस समय तो उठेगा, जी उठेगा। मगर यीशु मसीह उस समय का बात कर रहे थे। हम ये सोचेंगे, ये आ, ये हुआ, ये हुआ, अभी मरियम आ रही है, मरियम घर पे थी, वो पहले नहीं आई, कुछ समय के बाद अभी मरियम आ रही है, वही बात बोल रही है, यीशु मसीह आप हुए होते तो ऐसा नहीं हुआ होगा, और लाजरस अभी मर गया, हाँ, आ, ये सब बात हो रही है। और आ, मरियम के साथ और भी यहूदी लोग आ रहे हैं, मरियम और मार्था दोनों रो रही हैं। उसको देख के यीशु मसीह का भी बहुत मन थोड़ा काफी तरस हो गया है। और आ, ये भी इम्पोर्टेंट वचन है, यूहन्ना ग्यारह पैंतीस, थर्टी फाइव।
ये बाइबल में सबसे छोटा वचन है ना, जीसस वेप्ट, यीशु मसीह रो रहे हैं ना। अब सोचो परमेश्वर रो रहे हैं। काफी लोग सोचते हैं कि परमेश्वर कैसे रोएँगे, परमेश्वर कैसे मरेंगे क्रूस पे, ये ये परमेश्वर नहीं हो सकता, ये बहुत वीक है कि मगर ये परमेश्वर का भी मन है, परमेश्वर का भी दिल है, वो हमारे ऊपर कंसर्न्ड है, वो हमारे ऊपर इंटरेस्टेड है। हमारा, हमें अगर कुछ बुरा होगा उनको भी हर्ट होगा, अगर हम कुछ गलत करते हैं, पाप करते हैं, उनको हर्ट होगा। जैसे एक पिताजी को अगर उन, उनके बच्चे कोई गलत कर रहे, गलत तरीके में जा रहा है, पिताजी के ऊपर प्रेम नहीं कर रहे है, जैसे एक पिताजी को हर्ट होगा वैसे परमेश्वर को भी हर्ट हर्ट होगा। तो यीशु मसीह उन्होंने रोए, ये वीकनेस नहीं है, ये एक प्रेमी वाला मन को दिखा रहा है ना। और वो उन वो पूरे तरीके से समझता है हम क्या कष्ट झेल रहे हैं, और वो बहुत कंसर्न्ड और बहुत प्रेम प्रेमी है हमारे ऊपर, वो दिखा रहा है ना। तो उधर यहूदी लोग जो मरियम के साथ आ रहे थे वो बोलने लगे, ये तो यीशु मसीह जो जिसका जन्म से अंधा था उसको भी चंगा किया, ये हुआ होता तो शायद लाजरस नहीं मरा होता ना। अभी यीशु मसीह क्या किए, लाजरस कहाँ पे है हम उधर जाएँगे करके बोल रहे हैं। और एक उस सम, उस उस समय में ऐसा करते थे, गुफा होता है जैसे केव होता है, उसके अंदर ही वो जो मरे हैं उन लोगों को रखते हैं, वो कब्रिस्तान जैसे बन, बना हुआ होता है। और इसीलिए उधर जो मरण के लिए जो कपड़े वगैरह, किसी ने मौत हो गया उनको पूरा कपड़े बांधते हैं, उसके लिए कपड़े वगैरह भी रखते थे गुफा में ना। और वो गुफा में जा रहे, गुफा के पास जा रहे हैं, वो बोल रहे हैं इधर ही लाजरस को रखा हुआ है। और लाजरस मर के कितना दिन हुआ? चार दिन। ओके, ये याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। लाजरस मर के चार दिन हुआ ये। और अभी यीशु मसीह बोल रहे हैं, ये ये जो पत्थर है, एक बहुत बड़ा पत्थर है गुफा के सामने। आप सोचो, अगर यीशु मसीह जब मरे थे उनको भी एक गुफा में रखा हुआ था, एक बहुत बड़ा पत्थर सामने रखे हुए थे, वैसे ही है ना। काफी लोग का ऐसे ही ये करते हैं, बरी करते हैं। और वो बड़ा पत्थर को हटाने के लिए यीशु मसीह बोले। उस समय मार्था बोली, अगर इसको हटाएँगे बहुत ये स्मेल आएगा, चार दिन हो गया, उसका बॉडी पूरा डिकम्पोज हुआ होगा, आ, ऐसा ऐसा बोल रही है। और क्योंकि मार्था को ये कोई सोच ही नहीं था कि यीशु मसीह उनको दोबारा जीवन दे सकते हैं। सब लोग ये सोच रहे थे कि अरे यीशु मसीह आप वो मरने से पहले आए होते, वो जीवित रिया होगा।
उन्होंने शायद ये ध्यान नहीं दिया जो जेरस उनका डॉटर को उन्होंने मौत से वापस, मौत होने के बाद वापस जिलाए और ये एक विडो थी ना, नैन करके एक जगह पे एक विडो थी, उनका बेटा को, लोथा बेटा को उन्होंने जीवन दिए। वो सब शायद उन्होंने उस समय उनका मन में नहीं आया। और यीशु मसीह जैसे उन्होंने पत्थर हटाए, यीशु मसीह बोला, लाजरस मतलब आजा, हाँ, लाजरस आजा करके चिल्ला के बोला। उससे पहले उन्होंने अपना आंखों को आसमान में, स्वर्ग में दिखाए और परमेश्वर को प्रार्थना किया ना, परमेश्वर पिता परमेश्वर से प्रार्थना किया। उसके बाद उन्होंने लाजरस उठा, आ, आजा बोले, लाजरस कम। और लाजरस जो मरा हुआ था, जिसको कान सुन नहीं पाएगा मरने के बाद, और जिसके ऊपर पूरा कपड़े लपेटे हुए, वो बाहर आ रहा है। आप सोचो, एक मरा हुआ व्यक्ति जिसको सुन नहीं पाएगा, जिसका पूरा शरीर में पूरा कपड़े है बांधा हुआ है, वो बाहर आ रहा है। जीवन है, वो अपने आप बाहर आ रहा है जीवन के साथ। मतलब परम यीशु मसीह का वचन में उतना ताकत है, मतलब इससे बड़ा क्या मिरेकल आपको चाहिए ये दिखाने के लिए यीशु मसीह मसीहा है। उधर यहूदी लोग हैं, मरियम है, मार्ता है, उनके यीशु मसीह का चेले हैं, सब लोग देख रहे हैं। और यहूदी लोग उधर हैं, काफी लोग वचन बोल रहे हैं, काफी लोग यीशु मसीह के ऊपर विश्वास किए, और कुछ लोग क्या किए, फरीसी लोग के पास गए, उनको बोला है अरे यीशु मसीह ऐसा ऐसा किया है, उनके पास जाके कंप्लेन किया है। ठीक है, आप सोचिए इससे बड़ा और क्या चाहिए। कितने चंगाई यीशु मसीह ने दिखा दिया है, कितने चमत्कार किया है, कितने बार प्रचार किया है। इसके बाद आपका और, और कितना चाहिए यीशु मसीह मसीहत दिखाने के लिए, समझने के लिए। अभी भी कुछ यहूदी लोग ना विश्वास करके फरीसी शास्त्री लोग के पास जाके कंप्लेन किया। दो चीज हम देखेंगे। एक तो ये है, क्यों चार दिन यीशु मसीह ने वेट किया ना, वो, वो दो दिन क्यों वेट किया? क्योंकि यहूदी लोग सोचते हैं, सोचते थे कि जब कोई मरेगा उसके बाद हो सकता है दो तीन दिन में, दो तीन दिन तक उसका आत्मा आसपास ही रहेगा और वापस उस उनका बॉडी में वापस वो आत्मा आ सकता है, जीवन हो सकता है।
ऐसा उनका सोच था, ऐसा उनका बिलीफ था। क्योंकि उस समय उस समय मेडिकल मेडिसिन उतना आ, आ, ये ग्रो नहीं हुआ होगा और उनको कभी कभी ये गलत तरीके से सोचते थे। कोई आदमी जो पूरे तरीके से मरा नहीं है वो सोच सकते हैं अच्छा ये आदमी मर गया और उसको बरी कर सकते बरी करने समय उनको दिख रहा है अच्छा ये आ, ये अभी भी ज़िंदा है ना? शायद उन कुछ समय ऐसा हुआ होगा कि वो जो आदमी रियली मरा नहीं है मगर अनकॉन्शियस है कोमा में है कोई कोई और बात के वजह से वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है उसको समझ रहे हैं कि वो शायद मर गया और उसको दफना दफनाना जा रहे हैं और वापस वो ठीक ज़िंदा हो गया ऐसा। तो ये एक कारण हो सकता है। वो सोच रहे हैं कि दो तीन दिन में कोई उनका आत्मा वापस आ सकता है। तो अगर यीशु मसीह पहले गए होते और दूसरा दिन नहीं तो तीसरा दिन वो चम, वो चमत्कार किए होंगे यहूदी लोग क्या होंगे बोले होंगे अरे इसका आत्मा इधर आसपास घूम रहा होता इसीलिए आ गया ये चमत्कार कुछ नहीं है। इसीलिए यीशु मसीह दो दिन वेट किए और चार दिन होने के बाद उन्होंने आके ये चमत्कार किए हैं ताकि कोई भी बोल नहीं सकता लाजरस का आत्मा आसपास थे वो वापस आ गया ये कुछ नहीं है ना। और ये ये साफ़ तरीके से दिखा रहे यीशु मसीह मसीहा है मगर अभी फरीसी लोग थोड़ा बहुत ये हो गए फरीसी लोग और उधर ये भी लिखा है जो प्रीस्ट याजक लोग ये दोनों एक बड़ा मीटिंग कर रहे हैं ये होने के बाद ये सुनने के बाद और ये बात कर रहे हैं कि फरीसी लोग बोल रहे हैं अगर ये मनुष्य ऐसे ऐसे आप सोचिए ये मनुष्य अभी यीशु मसीह को कैसे देख रहे हैं? मनुष्य के तरह देख रहे हैं अभी भी। अगर ये मनुष्य ऐसा कार्य करते जाएगा तो हमें आ, मतलब सारे लोग इनके इस ये मनुष्य के पीछे चले जाएँगे और रोमियो लोग हमें भी हटा देंगे हमें हटा देंगे और हमारा पूरा इसराइल को इसराइल देश को वो ये कर लेंगे आ, आ, अप, अपने अंदर कर लेंगे ना। मतलब उनके जो उनके जो पोजीशन है वो जा सकता है और इसराइल रोमियो के नीचे और जा सकता है और आ, और कंट्रोल में जा सकता है। ये सोचे ये इसके बारे में बोल रहे थे और यीशु मसीह को मनुष्य के द्वारा ही देख के बता रहे थे। इतना बड़ा चमत्कार कैसे हुआ? वो कैसे उनका ये सामर्थ्य आया? ये मसीहा है क्या? ये उन्होंने नहीं सोचे। वो सब सोच सकते थे मगर उन्होंने नहीं सोचे। और उस समय महायाजक था कायफस। कायफस बोला है पूरा देश का अगर रोमियो सरकार से नाश होने का चांस है तो एक बंदा उसके लिए मर सकता है। तो यीशु को मरा देंगे ताकि इसराइल का प्रॉब्लम नहीं होगा, ऐसा कैफस बोल रहा है। मगर वही एक एक भविष्यवाणी जैसे हो गया। अंत में यीशु मसीह किस लिए आया? हम सबको बचाने के लिए ना, हम सब नाश ना होने के लिए और हमें बचाने के लिए। वही कैफस गलत, मतलब उनका इंटेंशन गलत था, मगर वो जो बोला वो परमेश्वर का योजना था यीशु मसीह को देख के हम सबको बचाने का ना। और तो उस समय से फरीसी लोग और याजक लोग अभी बहुत स्ट्रांगली यीशु मसीह को कैसे मारना है। पहले क्या सोच रहे थे, यीशु मसीह को कैसे पकड़ना है, उसको शायद वो सोच रहे होंगे जेल में डालना है, कुछ दंडन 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 देना है ताकि वो आगे से ऐसा ना करे। अभी क्या सोच रहे हैं, यीशु मसीह को मारना ही है ना, कुछ भी करके यीशु मसीह को मारना है, ये ये सोच आ गया उनके अंदर। ठीक है, ये यूहन्ना 11 का पूरा पंक्ति है लाजरस का। अभी देखिए, अभी मरियम, मार्ता, यहूदी लोग, यीशु मसीह का चेले लोग सब देख रहे हैं। क्या देख रहे हैं? ये बंदा चार दिन पहले मरा, उसका शायद आधा बॉडी डिकम्पोज भी हो गया, स्मेल हो रहा है। यीशु मसीह आके जीवन दे रहा है, वो वापस जिंदा हो गया और नॉर्मल हो गया। मेरे भाई चार दिन पहले मर गया, अभी मेरे से बात कर रहा है, ये कैसे हो सकता है? सिर्फ परमेश्वर ही ऐसा कर सकता है। उनका जो विश्वास है, उस समय तक मरियम और मार्ता और यहूदी लोग क्या सोचे होंगे, यीशु मसीह चंगाई कर सकता है, यीशु मसीह लोगों को ठीक कर सकता है, मगर मरा हुआ तो वो भी कुछ नहीं कर सकता, ऐसा उनका सोच में हुआ होगा। मगर यीशु मसीह दे दिखा रहा है, मैं जीवन हूं, मैं जीवन दे सकता हूं, मैं परमेश्वर हूं, मैं ही पुनरुत्थान और जीवन हूं। यूहन्ना 11:25 बहुत मुख्य है कि क्योंकि पुनरुत्थान में ही पुनरुत्थान में ही मतलब हमारा पूरा विश्वास पुनरुत्थान के ऊपर ही है। यीशु मसीह मरने के बाद पुनरुत्थान हुए। अगर यीशु मसीह पुनरुत्थान हुआ नहीं, हमारा विश्वास कुछ भी नहीं है। हमारा पूरा विश्वास इसके ऊपर आदर है और स्थिर है। यीशु मसीह परमेश्वर है, उसके अंदर पाप नहीं है और वो मरे हैं हमारे लिए, हमारा पाप के लिए, और वापस पुनरुत्थान हुए, वापस जिंदा हुए ना, इसके ऊपर आधार है। और <clears throat> फर्क क्या है? यीशु मसीह भी मरे, वापस जिंदा हुए, लाजरस भी मरा, वापस जिंदा हुआ, फर्क क्या है?
ये भी हम सोचना है कि लाजरस जिंदा हुआ मगर वापस मरेगा। लाजरस दो बार मर रहा है और यीशु मसीह का मतलब यीशु मसीह का और हमें भी, हम जब मरेंगे वापस कभी नहीं मरेंगे, हम अनंत काल जिएंगे। वो परमेश्वर का महिमा के लिए ये चमत्कार, ये पुनरुत्थान का चमत्कार परमेश्वर यीशु मसीह ने किया और उसके द्वारा उन सबको ये मालूम और स्ट्रांगली मालूम हुआ होगा कि यीशु मसीह मसीहा है, यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र है। और अभी आगे जाएंगे मत्ती 19 में, मैथ्यू 19, ओके, मैथ्यू 19 27 28, ओके। इसमें क्या हो रहा है, इस ये पंक्ति में हम देखेंगे कि जो यीशु मसीह के लिए सेवकाई कर रहे हैं ना, हमारा विश्वास के लिए सेवकाई कर रहे हैं, उनका परमेश्वर क्या क्या रखा है, क्या सम्मान है, क्या इनाम है ना? तो पतरस जो परमेश्वर का डिसाइपल है, अपोस्टल है, फॉलो कर रहे हैं, वो बोल रहे हैं, देखिए मैं हम लोग जो ये बारह अपोस्टल के बारे में बोल रहे हैं, हम लोग आपके लिए हमारा सब छोड़ के हम आपके पीछे हैं, हम हमारे लिए क्या होगा ना। पर यीशु मसीह बोल रहे हैं, मैं assuredly I say to you, मतलब मैं बहुत स्थिर से बोल रहा हूं कि इसके वजह से जब आ, जब आने वाला समय में जब मनुष्य का पुत्र अपना सिंहासन में बैठे बैठेगा महिमा में, तुम लोग जो मेरे पीछे आए हो सब छोड़ के, आप लोग भी आप, आप, आप अपना अपना सिंहासन में बैठेंगे। और ये ये जो इसराइल का बारह जाति है, वो बारह जाति को आप लोग न्याय करोगे ना। आ, ये बोल रहे हैं। आ, और और भी एक चीज है, पहले ये समझेंगे, ये ये जो विषय है ये यीशु मसीह सिर्फ वो बारह चेले लोग हैं, बारह अपोस्टल्स है, उनके लिए बोल रहे हैं, ठीक है। ये हम समझना है कि आप आप लोग आपका घर को, आपका परिवार को, आपका काम को सब छोड़ के मेरे पीछे आए विश्वास के द्वारा और मेरे साथ रहे रहे हैं, परमेश्वर का इच्छा के अनुसार सेवकाई कर रहे हैं, कार्य कर रहे हैं। आप लोग का मैं मैं जब एक हज़ार वर्ष का राज्य है ना, वो जब मैं सिंहासन में महिमा में बैठूँगा, आप बारह लोग, बारह जाति हैं इसराइल का, हर एक व्यक्ति अपना अपना सिंहासन में बैठेंगे। आ, एक जैसे एक जज बोलते हैं ना, जज जैसे आप लोग राज्य करोगे, उन लोग का राज्य होगा एक एक जाति के ऊपर इसराइल में, और उनका न्याय करेंगे। ठीक है, एक बहुत बड़ा पोजीशन है ये स्वर्ग स्वर्ग में होगा उनके लिए। और एक और प्रॉमिस है हम, ये सबके लिए है। वचन वचन 28 से 31 ना, वचन ये मार्कुस में है, मार्कुस 10 28 टू 31 में। ओके, ये हम सबके लिए प्रॉमिस है। जो हम मत्ती उनतीस, सॉरी, मत्ती मत्ती उन्नीस, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट में देखें, वो सिर्फ वो अपोस्टल्स के लिए है। अभी मार्कुस 10 में यही पंक्ति चल रहा है, सिमिलर बात बता रहे हैं मार्कुस भी। उसमें 28 टू 31 में यीशु मसीह एक प्रॉमिस दे रहे हैं सबके लिए। हाँ, ये बता रहे हैं कि जो भी कोई मेरे लिए अपना घर, अपना परिवार, भाई बहन, पत्नी, बच्चे लोग, अपना संपत्ति सब छोड़ के मेरे नाम के लिए और ये सुसमाचार के लिए आए हैं, उनको हजारों हजारों भाई बहन होंगे, हजारों घर होगा ये ये समय में और आने वाला समय में ना। इसका मतलब ये है कोई परमेश्वर के लिए, सेवकाई के लिए परमेश्वर के पीछे लगभग पूरे तरीके से आएँगे, उनका आ, उन्होंने जितना छोड़े हैं उसका आ, काफी गुना दिया जाएगा। कैसे? अभी सोचो, हम लोग विश्वासी हैं, हम लोग मरने के बाद अनंत काल जीने वाले हैं, हम लोग का रिश्ता अनंत काल है ना। विश्वासी लोग के बीच में जो भाई बहन है अनंत काल है। आप सोचिए, अगर हाँ, तो हम स्पिरिचुअली देखेंगे, आ, हम लोग भाई बहन है मसीह के अंदर अनंत काल के लिए। तो अगर मेरे चर्च में अगर पचास लोग हैं, सब लोग मेरा भाई बहन है ना। अगर किसी का फैमिली में कुछ आ, बोल रहे हैं कि तुम यीशु के पीछे नहीं जाना है और कुछ प्रॉब्लम हुआ, और मगर उन वो लोग वो बंदा आ रहे हैं चर्च में, विश्वास कर रहे हैं, वो रुकते नहीं है, शायद उनका एक परिवार छोड़ के, अपना परिवार छोड़ के आए होंगे, मगर चर्च में जो भी परिवार है वो उसका परिवार होगा क्योंकि वो मसीह में है। तो आप सोचिए, मतलब पास्टर कार्ल बता रहे हैं कि मुझे इतना भाई बहन है मसीह में कि अलग अलग देशों में, अलग अलग शहरों में, कि ये वचन सच है ना। अभी भी हम भी देख सकते, हम हम मुंबई में कलीसिया के द्वारा कितना भाई बहन को मालूम है, कितना अलग अलग परिवार को मालूम है, जो चर्च के बिना उनके पास रिलेशन नहीं हुआ होगा, जान पहचान नहीं हुआ होगा मसीह के बिना ना। तो तो ऐसा चर्च के द्वारा और यीशु मसीह का, यीशु मसीह हमें काफी परिवार, भाई बहन रिलेशंस देते हैं ना। और वो ये समय के लिए, और आने वाला समय में, आने वाला समय में जब हम अभी मसीह के लिए सेवा कर रहे हैं, आने वाला समय में मसीह जब रूल करेंगे, मसीह जब हजार वर्ष का राज्य करेंगे, हम लोग को भी कुछ जगह दिया होगा, दे, दिया जाएगा हम राज्य करने के लिए। आप सोचिए, मसीह राज्य करने वाला है, उनका गवर्नमेंट में, मसीह का गवर्नमेंट में हम लोग भी भाग होने वाला है। हम लोग भी कोई ऑफिसर होंगे, कोई मिनिस्टर होगा, किसी का बड़ा देश दिया जाएगा राज्य करने के लिए, किसी के एक शहर दिया जाएगा, किसी के एक गांव दिया जाएगा। जैसे आजकल गवर्नमेंट में लोग हैं, मिनिस्टर्स है, पार्लियामेंटेरियंस हैं, ऐसा हम लोग भी परमेश्वर का हजार वर्ष राज्य में, परमेश्वर का गवर्नमेंट में, परमेश्वर का किंगडम में हम रहेंगे। हाँ, कितना अद्भुत बात होगा वो समय ना। तो आ, और ये किसको दिया जाएगा? जो विश्वास योग्य हैं, मसीह के लिए सेवकाई कर रहे हैं, आ, और आ, मतलब हम विश्वास आ, हम विश्वास कर सकते हैं मसीह मसीह के ऊपर, मगर हम मसीह के लिए कुछ ना आ, कुछ भी नहीं कर रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है। मतलब मेरा फ्रेंड है जिसके पास मैं मसीह के बारे में बोल सकता हूँ, मगर मैं मेरा अंदर डर है, मैं बोल नहीं रहा हूँ। हाँ, मुझे मेरे पास मौका आ रहा है फिर भी मैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ। मेरा चर्च सुसमाचार बांट रहे हैं हर हफ्ते, मगर मेरे पास मौका है, मैं नहीं जा रहा हूँ। ऐसा आ, किसी को मैं मदद कर सकता हूँ, प्रेम दिखा सकता हूँ उनको, आ, उसके द्वारा यीशु मसीह कौन है करके मेरा जीवन के द्वारा दिखा सकता हूँ, मगर मैं प्रेम नहीं दिखा रहा हूँ। आ, तो आ, मतलब मेरा जीवन एक गवाही, मसीह का जीवन जैसे नहीं है, गवाही जीवन। ये जो मौका जब हम छोड़ेंगे, मतलब हम मसीह में हैं मगर मसीह मसीह जैसे चाहता है हमारा जीवन होना है वैसे नहीं है। तो सो जो सेवकाई कर रहे हैं पूरे तरीके से और जो मसीह का जीवन अपना जीवन में दिखा रहे हैं, उनको वो राज्य में भाग होगा। ओके, मत्ती बीस में अभी देखेंगे, मत्ती बीस एक से छह।
इसमें एक जो अंगूर का बगीचे है, ओके, विनयार्ड बोलते हैं, अंगूर का बगीचे है, उसका एक ओनर है। ये ये ओनर है, इनका अंगूर का बगीचे में कुछ काम है, उसके लिए लोग को बुला रहे हैं, वो मार्केट में जा रहे हैं, जो काम करने वाले हैं उनको लेके आ रहे हैं, उनको बोल रहे हैं तुम पूरा दिन काम करो मेरे बगीचे में और तुम्हें एक दिनारे दूँगा। आप आप सोच लो एक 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 पाँच सौ रुपये है, ठीक है, एक दिन में ये एक दिनारे दे रहे हैं, हमारा इसमें मतलब हम एग्जाम्पल को ले लेंगे, पाँच सौ रुपये दे रहे हैं। और क्या करते हैं, आप सोचो कि वो सुबह नौ बजे कुछ लोगों को लेके आया मार्केट से, वो काम करे, बोल, बोला गया था आप पाँच बजे तक काम करो, पाँच बजे जैसे काम खत्म होगा मैं पाँच सौ रुपये दूँगा, ठीक है। और ये ओनर वापस क्या कर रहे हैं, वापस बारह बजे मार्केट के पास जा रहे हैं, उधर देख रहे हैं और भी कुछ लोग काम के लिए वेट कर रहे हैं, उनको भी लेके आ रहे हैं, उनको बोल रहे हैं तुम भी पाँच बजे तक काम करो। फिर वापस दो बजे जा रहे हैं, दो बजे जा रहे हैं और, और भी लोगों को लेके आ रहे हैं काम करने के लिए। और फिर चार बजे जा रहे हैं, चार बजे जाके और भी लोग देख रहे हैं मार्केट में काम के लिए, उनको भी लेके आ रहे हैं। सब लोग पाँच बजे तक काम किए, पाँच बजे का जैसे खत्म हुआ और ये ओनर क्या कर रहे हैं, सब लोग को पाँच सौ रुपये दे रहे हैं। जो सुबह नौ बजे से पाँच बजे तक काम किया उसको भी पाँच सौ मिल रहा है, जो चार बजे आ, आया, जो दो बजे आया उसको भी पाँच सौ रुपये मिल रहा है। अभी क्या हुआ, जो सुबह काम किया ना, नौ बजे आया काम किया, वो लोग पूछने लगे आप क्यों आप क्यों हमें कम दे रहे, उनको भी पाँच सौ रुपये, हम तो बहुत ज्यादा काम किया, हमें भी पाँच सौ रुपये मिल रहा है। और यीशु मसीह मतलब वो लैंड ओनर बोला कि बगीचे का जो ओनर बोला, जब तुम्हें लेके आया उस समय तुम्हें बोला तुम नौ से पाँच बजे काम करना, तुम्हें पाँच सौ रुपये मिलेगा, तुमने भी हाँ बोला इसलिए आया, और जो मैं प्रॉमिस किया जितना पैसा दूँगा वो मैंने दिया, उसमें गलत मैं क्या किया, अगर वो कम काम किया उसको मैं पाँच सौ रुपये दिया, तुम्हारे क्या लेना देना है, जो तुमसे बात किया उतना पैसा तो तुम्हें दे दिया, कम नहीं दिया ना। अभी ये पंक्ति के द्वारा हम क्या सीखना चाह रहे हैं, क्या बता रहे हैं परमेश्वर, वो लैंड ओनर परमेश्वर है ना। परमेश्वर हमें लोगों को अलग अलग समय बुला रहे हैं। आप सोचो सब लोग एक ही उम्र में विश्वास में नहीं आते ना, कोई पांच फिफ्थ स्टैंडर्ड में विश्वास में आते हैं, कोई कोई टेंथ स्टैंडर्ड में विश्वास में आते हैं, कोई कॉलेज में विश्वास में आते हैं, कोई हो सकते हैं पचास साल होने के बाद विश्वास में आते हैं, अलग अलग समय में विश्वास में आते हैं ना। और परमेश्वर क्या बताना चाह रहे हैं, अगर तुम, तुम मुझसे सेवा करेगा और बहुत कमिटमेंट से, विश्वास से, सच्ची दिल से मुझे सेवा करता है, तुम कभी भी तुम, तुम विश्वास में आएगा, तुम्हारा इनाम सम्मान अच्छा होगा ना। हो सकता है मैं, मैं, अ, 20 साल में विश्वास में आ गया और मैं, मैं परमेश्वर के लिए उतना सेवका नहीं कि-, सेवा नहीं किया, मैं बस चर्च में आ रहा हूँ, जा रहा हूँ, संडे आ रहा हूँ चर्च में वापस जा रहा हूँ, बाकी दिन बस काम कर रहा हूँ, संसारिक जीवन जी रहा हूँ, कुछ सोच नहीं है परमेश्वर के लिए क्या करना है, कैसा रहना है, वो बस सन-, संडे क्रिश्चियन। कुछ लोग ऐसा है मसीह को मानते हैं मगर आते हैं सि-, अ, चर्च को सिर्फ क्रिसमस को और ईस्टर को, क्रिसमस और ईस्टर क्रिश्चियन। कुछ लोग संडे क्रिश्चियन हैं, और हम लोग ऐसा नहीं है ना। हम लोग लगभग 3-4 बार मिलते हैं हम, अ, एक हर एक हफ्ते में, और हम लोग हमारा चर्च में सब लोग कुछ ना कुछ सेवा कर रहे हैं, कोई चाय अरेंज, अरेंज कर रहे हैं, कोई वर्शिप टीम में है, कोई इवेंजलिज्म में जा रहे हैं, कोई बाइबल क्लास में है। तो हम, हमारा चर्च और, अ, मैच्योर है और, और सेवकाई में है ना, हम लोग ग्रो हो रहे हैं, अ, स्पिरिचुअली। तो मगर काफी चर्चेस ऐसा नहीं है, काफी लोग चर्चेस में इतना समय नहीं बिता रहे हैं, इतना सेवा नहीं कर रहे हैं ना। और तो परमेश्वर ये बोल रहे हैं, अगर तुम कमिटमेंट से और सच्चे दिल से, प्रेम से तुम मेरे लिए सेवा करेंगे, वो 5 घंटे हो 1 घंटे हो, तुम्हें इनाम मिलेगा। अगर मैं 40 साल संडे क्रिश्चियन रहा, परमेश्वर के लिए सेवा छोटा छोटा मोटा कहीं किया, वो भी, अ, आधे मन से आधे दिल से, मुझे क्या, क्या इनाम मिल सकता है? मगर शायद मैं 10 साल के लिए, मैं 50 साल में मैं, अ, विश्वास में आया, 60 साल तक ही जिया, मगर वो 10 साल में मैं बहुत कमिटमेंट से पूरे, अ, अ, बहुत कमिटेडली और बहुत प्रेमी से मैं दिल से मैं परमेश्वर के लिए सेवा किया, उसको परमेश्वर सम्मान देता है ना। वही ये बता रहे हैं कि अगर आप परमेश्वर के लिए सेवा किए सच्चे दिल से, आप 50 साल किए हैं, 10 साल किए, वो फर्क नहीं पड़ता। आपका दिल, दिल कैसा था सेवा करने में, परमेश्वर का महिमा के लिए सेवा कर रहे थे, परमेश्वर का योजना के लिए सेवा कर रहे थे, परमेश्वर को प्रेम से कर रहे थे। क्योंकि हम सेवा काफी कर सकते, हम, मैं वर्शिप टीम में हो सकता हूँ, मैं बाइबल पढ़ सकता हूँ, मैं हर, अ, बाइबिल क्लास अटेंड कर सकता हूँ, मैं आउटरीच जा सकता हूँ, हेल्प कर सकता हूँ, मगर अगर मैं वो प्रेम से नहीं किया ना, नहीं तो परमेश्वर का महिमा के लिए नहीं किया तो वो वेस्ट होगा। अगर मैं ऐसा करूँगा, अरे मैं अगर ये चेयर अरेंज करूँगा तो लोग मुझे देखेंगे मैं अच्छा सेवा कर रहा हूँ। अगर मैं प्रेयर करूँगा लोग बोलेंगे अच्छा कितना प्रेयर कर रहा है। अगर मैं गाऊँगा लोग देख के बोलेंगे अरे इतना अच्छा गा रहा है, परमेश्वर के लिए इतना डिवोशन कर रहा है ना। ये देखने के लिए अगर खुद का महिमा के लिए करेंगे वो व्यर्थ होगा। अगर बिना प्रेम का, मन में अगर बिना प्रेम, लोगों को भी अंदर, लोगों के लिए बिना प्रेम का, परमेश्वर के लिए बिना प्रेम का कुछ भी सेवकाई करेंगे वो व्यर्थ होगा ना। हम प्रेम से करना है, जो भी हम कर रहे हैं, छोटा हो बड़ा हो, हम प्रेम से करना है। सेकंड, महिमा, परमेश्वर का महिमा के लिए करना है, हम मेरा नाम के लिए नहीं। मेरा नाम के लिए जो भी मैं करूँगा वो भी वेस्ट होगा, वो व्यर्थ होगा। मैं जो बिना प्रेम का जो भी काम करूँगा वो वो भी वेस्ट होगा, उसका कोई फल नहीं होगा ना। मैं परमेश्वर का महिमा के लिए करना है हमेशा, और प्रेम, प्रेम के साथ करना, प्रेम के जो भी करना है प्रेम के साथ। मैं चाय भी दे रहा हूँ किसी को, मैं प्रेम से, प्रेमी दिल से मैं हंस के मैं लोगों को दे सकता हूँ, वो परमेश्वर आ, उसको इनाम देते हैं ना। आ, तो ये पंक्ति के द्वारा परमेश्वर वही वही देना चाह रहे हैं, वही बोलना चाह रहे हैं। हमारा मन बहुत मुख्य है, हाँ, परमेश्वर का महिमा और प्रेमी दिल से करना बहुत मुख्य है, उनका सबका इनाम होगा। मतलब कितना समय के लिए वो मैटर नहीं करता है। कुछ समय, कुछ कभी-कभी हम ये सोच सकते हैं, अरे मैं पचास साल का उम्र में ही मैं परमेश्वर के अंदर आया, अगर मैं बीस साल का उम्र में आया होता मैं और कितना सेवा किया होता ना। ऐसा नहीं है, हम जो भी सेवा कर रहे हैं उसमें अगर हम प्रेम से और परमेश्वर का महिमा के लिए करेंगे, वही परमेश्वर देखता है, उसके लिए इनाम और सम्मान होता है। ओके, जय मसीह।